इसमें लिए रह्माद रहीम जी इसलिए मैनूल में हम यह question solve करेंगे write a function that receives two values from the user and display large and small value और large और small value तो इसमें हम at a time जो सिर्फ एक ही value display करवाईगे जो large है और जो small that's it जी सबसे बहले हम क्या करते हैं यहाँ पर एक function declare करते है white max function कितनी values receive करेगा 2 integer type की फिलाला हम integer का ही function इस code को हम यहाँ पर comment करते है control k c और यहाँ पर इसकी बनाते है definition यह नहीं बताते हैं कि यह अब maximum find out कैसे करेगा that's it जी यहाँ पर बताएं यह अब जो पहली value है वो a में receive करेगा और जो दूसरी value है वो b में अगर a greater than होगा b से तो display हो जाएगा फर्स्ट वैल्यू ग्रेटर अधर्वाइस सी आउट हो जाएगा सेकंड वैल्यू ग्रेटर अब इसको सिंपल हमें क्या करना है सिर्फ कॉल करना है यहाँ पर कॉल करेंगे से call क्या आज करना जी max function का नाम है इसको value देते हैं three and four obviously second maximum है देखते हैं कि यह इसे परफॉर्म करवा पाता है कि यह सेकंड वैल्यू ग्रेटर क्योंकि हमने डिरेक्ट उसे values constantly pass कर दी है या फिर इसी तरह से जो है वो यह question हमारा solve हो जाएगा जी अब हम second question देखते है नेक्स वीडियो में तो आईए बलकि जो यह small सा question है make a mini calculator using यह हम इसी में कर लेते हैं जी हम एक function बनाते है void meaning calculator और यह values कितने रिसीव करेंगा जी एक integer की दूसरी भी integer की और एक character type की तीन values रिसीव करेंगा और इसमें यह काम कैसे करेंगा आएए देखते हैं इसकी definition देते हैं यहां पर सबसे पहले switch इसको अब यहां पर पहले variable बताएं जी किस किसमें इसने value और receive करनी है a b और ch जी हम user को provide कर वा switch को provide कर देंगे और अगर वो case हुआ प्लस का तो हम क्या करेंगे c out करवा देंगे a plus b और अगर case हुआ जी कौन सा minus का तो हम c out करवा देंगे a minus b और default में हम क्या provide करेंगे c out in valid operator ठीक है जी बस मैंने plus और minus को ही इसमें manage किया है जी इसमें कुल confusion नो तो आए भी इसको call करते है इसको copy पेस्ट करते हैं और इसमें सबसे बहले integer पास करते हैं two three और फिक रेक्टर पास करते प्लस का है that's it और उसके बाद यहां पर कर देते हैं c out ताकि उसके बाद maximum value भी डिस्प्ले हो जाए जी five invalid भी साथ आ गया है हम यहां पे एक चीज मिस कर गया है break break यहां पे भी और break बाकी तो आप कर लेंगे ना प्लस मैंने कर दिये आपने परफॉर्म कर लेंगे जी अमीद है आप यह परफॉर्म कर लेंगे जी five यहां value आ गई और उसके बाद ठीक है ना जी यहां पे यह देखें यह सबसे बहुत मेनी काल्कुरेटर कॉल हुआ उसमें वैल्यूस जो भी दी हुई थी जिस तरीके से दी हुई थी वह से तरीके से सॉल्व हुई सॉल्व होने के बाद लाइन कंट्रोल न्यू लाइन पे आ गया और फिर maximum value डिस्प्ले हो गई तो नेक्स वीडियो में हम इस question को सॉल्व करेंगे ठीके थी तब तक के लिए अपना ख्यार रखें और दौा में याद रखें अल्ला आफेज़